हेलो फ्रेंड्स, आज हम जो बात करने वाले हैं वो एक ऐसे smart beta ETF के बारे में बात करेंगे जिसमें मोमेंटम और क्वालिटी जो दो टॉप के फैक्टर्स हैं, जो टॉप परफॉर्मिंग फैक्टर्स हैं, इनको दोनों को कंबाइन कर दिया गया है एक अकेले smart beta ETF में। तो एक एनएसई का ऑलरेडी इंडेक्स था जिसका नाम था nifty 500 multi cap momentum quality 50। ये इंडेक्स जो है, इस इंडेक्स के ऊपर बेस्ड ये नया smart beta ETF है ये जो आने वाला है। और इसका हमें फायदा क्या होना है, ये सबसे ज्यादा परफॉर्म करने वाला ETF होने वाला है smart beta में, और साथ में इसका जो ड्रॉ डाउन है वो भी काफी कम होने वाला है, मतलब लो रिस्क में रहने वाला है। और पिछले 10-15 सालों में जो इसकी परफॉर्मेंस है वो भी बहुत ही अच्छी रही है, और सबसे खास बात यह है कि कंसिस्टेंट रही है वो परफॉर्मेंस। तो इस smart beta ETF की अगर हम इस स्लाइड में जो देख रहे हैं, हम ये क्या देख रहे हैं कि 2005, 2005 से लेके अभी तक का जो रिटर्न्स है अगर उसकी बात करते हैं तो अगर आपने 1 लाख रुपया लगाया होता निफ्टी में, 1 लाख रुपया सिर्फ अगर आपने निफ्टी में लगाया होता तो प्योर निफ्टी में आपका वो पैसा 16 टाइम्स होना था, 16 गुना बढ़ जाना था, ठीक है। और अगर ये पैसा आप nifty 500 में लगाया होता तो 17 गुना बढ़ जाता, कोई खास फर्क नहीं। लेकिन अगर ये पैसा इस इंडेक्स में लगा होता तो ये पैसा आपका 63 टाइम्स ग्रो हो चुका होता, 63 टाइम्स। इतना हैवी रिटर्न इस smart beta ETF ने दिया। बिकॉज यही बात है कि हम आज की डेट में smart beta ETF की बात क्यों कर रहे हैं, क्यों हम चाहते हैं कि smart beta ETF में हमारा ज्यादा से ज्यादा फंड smart beta ETF में भी लगे, बिकॉज इनके रिटर्न्स मच मोर आते हैं। देखो, और बहुत सारे वीडियोस में हमने ये डिस्कस किया हुआ है कि ये जो smart beta ETF है क्या होते हैं, ठीक है, इनका हमें क्या बेनिफिट है, ये क्यों डिफरेंट होते हैं बाकी ETF से, जो इक्विटी के सिंपल ETFs हैं जो किसी इंडेक्स को फॉलो करते हैं उनसे इनमें क्या फर्क है। बिकॉज फंडामेंटली ये जो smart beta ETFs हैं ये सिलेक्ट करते हैं स्टॉक्स को, जो सारे स्टॉक्स हैं उसमें से ऐसे स्टॉक सिलेक्ट करते हैं जो एक पर्टिकुलर फैक्टर में सबसे बेस्ट परफॉर्म करते हैं, चाहे वो फैक्टर मोमेंटम हो, चाहे क्वालिटी हो, चाहे वैल्यू हो, चाहे लो वॉलेटिलिटी हो। तो अलग-अलग तरह के फैक्टर्स होते हैं जिनके ऊपर ये बेस्ड होते हैं। और ये वाला जो ETF है ये कंबाइन कर रहा है मोमेंटम और क्वालिटी को, और सिलेक्ट क्या कर रहा है, 500 जो टॉप के स्टॉक्स हैं निफ्टी के, निफ्टी के 500 स्टॉक्स में सब कुछ ही आ जाता है, मेन लार्ज कैप के आ जाते हैं, मिड कैप के आ जाते हैं, स्मॉल कैप के आ जाते हैं, सारे स्टॉक्स से मिला के इनमें से ऐसे स्टॉक सिलेक्ट किए गए हैं 50 स्टॉक्स जो मोमेंटम और क्वालिटी दोनों में बेस्ट है, ठीक है। तो हम इस वीडियो में और फर्दर डिस्कस करते हैं कि क्या-क्या हमारे पास इंफॉर्मेशन है इससे रिलेटेड, कि डिटेल में जानना जरूरी है कि ये जो ETF है smart beta ETF क्या है और इसने जो परफॉर्मेंस दी है पिछले कुछ सालों में वो कैसी परफॉर्मेंस रही है, और उस परफॉर्मेंस के बेस पे हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए।
तो दोस्तों, आप लोगों की डिमांड पर मैंने एक कोर्स लॉन्च किया है, उसका नाम है smart ETF shop. Basically ये एक smart beta etf की Swing Trading Strategy है, जिसमें अराउंड 5% पर मंथ तक रिटर्न्स आए हैं जब मैंने इसकी backtesting की पिछले 1 ईयर्स की। तो अब इस कोर्स में क्या-क्या कवर करने वाले हैं वो सारे Chapters जो हैं मैंने आउटलाइन कर रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हो। और वो डाउनलोड कैसे करनी है, हमारी मोबाइल ऐप्स लॉन्च हुई हैं उनमें आप डाउनलोड कर सकते हो। मोबाइल ऐप्स जो है वो एंड्रॉयड और आईफोन दोनों में है, उनकी डाउनलोड इंस्ट्रक्शन जो है वो भी सारी डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। और अगर आप इसको अभी लेते हो कोर्स को तो अभी 50% का डिस्काउंट कूपन भी इस पे चल रहा है। देखो, सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो दो फैक्टर हैं मोमेंटम और क्वालिटी, ये होते क्या हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं क्वालिटी फैक्टर। ये जो क्वालिटी फैक्टर है ये क्या चीज है, ठीक है, इसमें क्या होता है। क्वालिटी जब किसी भी स्टॉक की चेक की जाती है उसमें क्या देखा जाता है, एक तो उसकी फाइनेंशियल हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, जो उसकी अर्निंग आ रही है वो स्टेबल रहनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आज अगर अच्छे रिटर्न्स आ रहे हैं तो कल ना आ रहे हो, ऐसा नहीं होना चाहिए। उसके पीछे का जो भी रिकॉर्ड है उसके बेसिस पे उसकी रिटर्न्स की कंसिस्टेंसी बनी रहनी चाहिए और उसके फंडामेंटल स्ट्रांग होने चाहिए। तो अब ये सारी चीजें कैलकुलेट कैसे होती हैं, देखो जो भी अगर आप किसी भी स्टॉक की फंडामेंटल एनालिसिस करते हो तो उसको करने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए होते हैं कुछ ऐसी रेशोज हैं जिनको देख के आपको पता चलता है कि वो कैसे परफॉर्म कर रहा है स्टॉक और आगे कैसा परफॉर्म कर सकता है। उनमें से ये रेशोज सिलेक्ट की हुई हैं, एक है आरओई, एक है डेट टू इक्विटी रेशो और एक है 5 ईयर पिछले 5 साल की अर्निंग पर शेयर की जो ग्रोथ रही है ना वो कंसिस्टेंट रही है कि नहीं रही है, ठीक है। अब ये क्या चीज होती है, वेरी ब्रीफ में मैं अगर आपको बताऊं, आरओई मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी, जो कंपनी की टोटल इक्विटी है उससे रेशो निकाली जाती है कंपनी के जो नेट रिटर्न्स आ रहे हैं। तो अगर कंपनी की टोटल इक्विटी के मुकाबले में रिटर्न्स अच्छे आ रहे हैं तो आरओई ज्यादा होगा, तो ये वैल्यू ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद है debt to equity ratio. Company ने जो भी लोन लिया है, क्योंकि ज्यादातर कंपनियां काम करती है ना वो डेट लेके करती है, कर्जा लेके करती है, बिकॉज उनको जितना चाहिए होता है, जितना उनको परफॉर्मेंस चाहिए। कई बार क्या होता है कि बहुत सारा ऐसा नया कंपनी के पास ऑर्डर आ जाता है जिसके लिए कंपनी को पैसा चाहिए होता है और इमीडिएटली कंपनी को नई मशीन्स लगानी पड़ सकती हैं, कुछ भी ऐसा होता है, तो इसलिए कंपनियां डेट्स लेती रहती हैं। अब यहाँ पर यह मैटर करता है कि कंपनी इतना ज्यादा कर्जा ना ले ले कि कंपनी उस कर्जे को पूरा करने लायक ही ना हो, ठीक है, कंपनी डेट पे ही चल रही हो। तो डेट टू इक्विटी रेशो अच्छी होनी चाहिए, मतलब बहुत ज्यादा नहीं होनी चाहिए। बेस्ट जो वैल्यूज है कहते हैं कि 2 तक होनी चाहिए, 2 से ज्यादा ना हो, कि डेट जो है इक्विटी का डबल से ज्यादा ना हो, तो ये वैल्यू कम से कम होनी चाहिए। उसके बाद जो ईपीएस की जो ग्रोथ कंसिस्टेंसी, मतलब अर्निंग पर शेयर जो है कंपनी की, जो भी कंपनी की नेट अर्निंग है वो टोटल नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड कर देते हैं, जो ईपीएस वैल्यू आ जाती है। ये वैल्यू जो है ये कंसिस्टेंटली ग्रो हो रही होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कभी अर्निंग बहुत ज्यादा हो गई, कभी अर्निंग गिर गई, फिर अर्निंग बढ़ गई, फिर गिर गई। ऐसी कंपनियों को हम स्ट्रांग नहीं मान सकते कि फाइनेंशियली स्ट्रांग है, इनकी ईपीएस की स्टेबिलिटी चाहिए, ऐसी कंपनियों की अर्निंग की स्टेबिलिटी चाहिए। तो ये जो तीन फैक्टर्स हैं, इन फैक्टर्स के बेस पर एक स्कोर निकाला जाता है, वो स्कोर होता है क्वालिटी का स्कोर, ठीक है। उसी तरह से मोमेंटम भी देखा जाता है। मोमेंटम क्या होता है, मोमेंटम में क्या देखा जाता है, एक तो कंपनी इस समय ट्रेंड में हो, जो कंपनी का जो स्टॉक का जो प्राइस है वो ट्रेंडिंग हो, वो बढ़ रहा हो, इस, इस समय मार्केट में वो ग्रो हो रहा हो, बढ़ रहा हो, ठीक है। प्राइस की एक्सेलरेशन, प्राइस तेजी से बढ़ रहा हो, मार्केट में उसका सेंटीमेंट बहुत अच्छा होना चाहिए। इन सारी चीजों को चेक करने के लिए क्या किया जाता है, मोमेंटम का स्कोर निकालते हैं पिछले छह महीने या पिछले बारह महीने में जो प्राइस ने रिटर्न दिया है, ठीक है, उसको वॉलेटिलिटी के लिए एडजस्ट किया जाता है, ताकि ये भी देखा जाता है कि कंपनी ज्यादा वॉलेटाइल ना हो। उसके हिसाब से ऐसी कंपनियां सिलेक्ट की जाती हैं जिन कंपनियों का पिछले छह महीने या बारह महीने तक बहुत अच्छा प्राइस ग्रोथ होता आ रहा है, ऐसी कंपनियों का मोमेंटम स्कोर निकाला जाता है, उसके बेस पे मोमेंटम जो फैक्टर है वो कैलकुलेट होता है। तो इस तरह से ये जो दो फैक्टर है ये कैलकुलेट होते हैं और इन दोनों फैक्टरों को कैलकुलेट करके उसके बेसिस में ये डिसाइड किया जाता है कि ऐसा कौन सा स्टॉक होगा जो इन दोनों फैक्टर्स को कंबाइन करके बेस्ट परफॉर्मर हो। तो ऐसे स्टॉक्स निकाले जाते हैं टॉप के 50 स्टॉक्स। अब ये जो स्लाइड है ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसमें हमें पता क्या चलने वाला है, हमें ये पता चलने वाला है, देखो यहाँ पर ये जो आप ऊपर देख रहे हो जो ग्रीन लाइन है, ये, ये बता रही है कि अगर अकेले मोमेंटम के बेस पे हम देखें कि पिछले इतने सालों में, कितने साल की बात हो रही है, 25 सालों की, पिछले 25 सालों में ये जो लाइन है ये शो कर रही है कि अकेले मोमेंटम ने कितना ग्रो किया। अगर हम किसी भी एक ऐसे फैक्टर की बात करते हैं तो मोमेंटम जो फैक्टर है उसने ये 10 सालों का अगर देखें तो 26% आ रहा है, तो ये सबसे ज्यादा जो फैक्टर परफॉर्म करता है वो है मोमेंटम, हाईएस्ट परफॉर्मर। तो ये ग्राफ जो शो कर रहा है ये बता रहा है कि अगर सिर्फ मोमेंटम की बात करें तो सबसे टॉप परफॉर्मर है, और सेकंड टॉप परफॉर्मर जो है वो है क्वालिटी, क्वालिटी फैक्टर। मतलब इन दोनों फैक्टर्स के बेस पे जो स्टॉक्स कलेक्ट किए जाते हैं, जो ETF बनाए जाते हैं, वो ETF टॉप परफॉर्मर रहे हैं पिछले 25 इयर्स में इस चार्ट के हिसाब से, ठीक है। तो इसलिए मोमेंटम और क्वालिटी को दोनों को कंबाइन किया है। देखो क्वालिटी जो है वो यहाँ पे दिखा रहा है 17% इसने पिछले 10 सालों में परफॉर्म किया। तो इन दोनों को कंबाइन कर दिया गया इस smart beta etf में, ताकि हमारे पास जो टॉप परफॉर्मर्स हैं वही हों और टॉप परफॉर्मर्स के बेसिस पर ही हम ऐसा ETF में इन्वेस्ट करें, हमारा पैसा सही जगह इन्वेस्ट हो, ठीक है। अब ये जो हमारे पास स्लाइड है यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, हम यहाँ पे ये देख रहे हैं कि ये जो अलग-अलग फैक्टर्स हैं इन सब की जो परफॉर्मेंस पिछले 10 सालों में कैसी रही है, और साथ में हम देखेंगे रिस्क कितना था, किस फैक्टर में रिस्क कितना था, किस तरह के ETF में रिस्क कितना ज्यादा था। और यहाँ पर हम देखेंगे कि क्वालिटी मोमेंटम, वॉल्यूम मोमेंटम या लो वॉलेटिलिटी मोमेंटम, इनको अगर हम फैक्टर्स को कंबाइन कर देते हैं, कंबाइन करने के बाद जो रिटर्न आते हैं वो कैसे आते हैं और रिस्क कैसा होता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि मोमेंटम के केस में 26% रिटर्न आए पिछले 10 सालों में, और रिस्क जो था स्टैंडर्ड डिविएशन जिसको कहेंगे 19% थी। ये ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये वैल्यू सब कम होनी चाहिए।
जितना कम हो उतना अच्छा, और ये वैल्यू जितनी ज्यादा हो उतना अच्छा, ठीक है। अब देखते हैं क्वालिटी में, क्वालिटी में 17% रिटर्न आए पिछले 10 सालों में, और रिस्क जो था वो 15% था, कम रिस्क था। क्वालिटी में रिस्क कम होता है बिकॉज ऑफ फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग जो स्टॉक्स है वहां पैसा लगा रहे हो, पर उनमें मोमेंटम की गारंटी नहीं होती, तो मोमेंटम वहां से ले रहे हैं। तो हम ऐसे स्टॉक्स को सिलेक्ट कर रहे हैं जिनका मोमेंटम भी अच्छा है और क्वालिटी भी अच्छी है, दोनों फैक्टर्स में टॉप परफॉर्मर है। अब यहाँ देखते हैं क्वालिटी और मोमेंटम को जब कंबाइन किया तो हमारे रिटर्न 24.5% आए पर एनम पिछले 10 सालों में, जो कि अगर हम इन दिनों के बेस पे देखें तो ठीक ठाक है, वेरी गुड है। और लेकिन हमने रिस्क को कम कर दिया। अब देखो मोमेंटम का रिस्क था 19%, अब मोमेंटम का क्वालिटी के साथ कंबाइन करने के बाद रिस्क हो गया कम, 16.5% पे आ गया। और अगर क्वालिटी की बात करें उसमें रिस्क तो कम था पर रिटर्न भी कम थे, लेकिन यहाँ पर क्वालिटी को भी ऐड कर दिया और रिटर्न हमारे काफी अच्छे हो गए हैं और रिस्क हमारा ऑलमोस्ट वैसा ही है जैसा क्वालिटी का रिस्क था। यानी हमने रिस्क लिया क्वालिटी से और परफॉर्मेंस ले ली मोमेंटम से, दोनों को कंबाइन कर लिया, बेस्ट ऑफ बेस्ट हो गया हमारे इस ETF की सिलेक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट में देखते हैं क्या है हमारे पास इंफॉर्मेशन। अब यहाँ पर हमने ये देखना है कि हमने जो भी ये ETF जैसे बनता है वो कैसे बनता है, इसमें डिसाइड कैसे होता है। निफ्टी के टॉप जो 100 के स्टॉक्स हैं, लार्ज कैप स्टॉक्स जिनको कहते हैं, उसमें से 10 स्टॉक सिलेक्ट किए जाते हैं। और जो नेक्स्ट 150 के स्टॉक्स हैं निफ्टी के, वो मिड कैप के स्टॉक्स हैं, उनमें से 15 स्टॉक सिलेक्ट होते हैं। और स्मॉल कैप के जो नेक्स्ट 250 स्टॉक्स हैं उनमें से 25 स्टॉक सिलेक्ट होते हैं। ऐसे ये टोटल 50 स्टॉक्स को सिलेक्ट किया जाता है। अब इनको सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या है, मोमेंटम और क्वालिटी, जैसे मैंने आपको बताया। तो इनको सिलेक्ट करने के बाद ये डिसाइड किया जाता है कि इनकी वेटेज क्या होगी। वेटेज कहाँ से निकाली जाती है, वेटेज जो है इनकी इंडेक्स में से निकाली जाती है, जो इंडेक्स में वेटेज है उसके हिसाब से निकाली जाती है। और उसके बाद इनकी वेटेज 5% पे कैप कर दी जाती है, मतलब कोई भी जो स्टॉक है उसकी वेटेज 5% से ज्यादा ना हो इस न्यू ETF के अंदर। मतलब ये ना हो कि एक ही स्टॉक इतना ज्यादा इसमें वेटेज रखे कि एक स्टॉक के मूव करने से ETF का प्राइस मूव करे, इसलिए इसको कैप कर दिया, 5% से ज्यादा किसी की भी वेटेज ना हो। और साल में 2 बार रीबैलेंसिंग होती है, तो स्टॉक्स को 2 बार साल में रीसेलेक्ट किया जाता है बेस्ड ऑन द स्कोर, क्योंकि स्कोर चेंज होता रहेगा, कोई भी कंपनी की परफॉर्मेंस चेंज होती रहेगी, स्टॉक परफॉर्मेंस चेंज होगी, फंडामेंटल चेंज होंगे उसके बेसिस पे। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि वेटेज कैसे लेनी है। जो वेटेज है सबसे ज्यादा वेटेज यहाँ लार्ज कैप की है, अराउंड 48% की अराउंड वेटेज लार्ज कैप की जा रही है। ये रिसेंट जो वैल्यूज है उसके हिसाब से, दीज वैल्यूज कैन चेंज, ठीक है। और मिड कैप की 34% है, स्मॉल कैप की 18 है, यानी ज्यादा वेटेज अभी भी लार्ज कैप को मिल रही है। तो लार्ज कैप में वेटेज भी रख के एक क्या रहता है, रिस्क कम रहता है, क्योंकि लार्ज कैप जो है सबसे स्टेबल स्टॉक्स होते हैं, तो रिस्क भी कम रहता है। पर मिड कैप और स्मॉल कैप में भी अच्छी खासी वेटेज है, जिसके कारण परफॉर्मेंस भी हाई रहती है। तो इस तरह से एक बैलेंस बना रहता है परफॉर्मेंस का और वेटेज का।
ठीक है, अब यहाँ पर इस स्लाइड में हम देखते हैं कि जो पिछले 10 सालों में इसकी जो परफॉर्मेंस रही है उसको हम कंपेयर करते हैं अलग-अलग इंडेक्स के साथ। तो अगर हम अलग-अलग इंडेक्स के साथ कंपेयर करते हैं तो क्या परफॉर्मेंस रही है। 10 इयर्स की बात करेंगे, ड्रॉ डाउन की बात करेंगे, 10 इयर्स में nifty 500 multi cap momentum quality 50 जो है इसमें 22.4% का रिटर्न आया है। और अगर कंपेयर करें nifty 500 के साथ तो उसमें सिर्फ 15% आया था, nifty 500 इक्वल वेट का सिर्फ 16% आया था। मल्टी कैप nifty 500 का मल्टी कैप का जो ETF है उसमें भी इतना ही आया था। और एक और है nifty 500 momentum 50 जिसमें अकेला मोमेंटम फैक्टर है, उसमें 25% आया था। मतलब उसके मुकाबले में ये रिटर्न थोड़ा कम है, लेकिन बेनिफिट कहाँ पे होने वाला है, मैक्स ड्रॉडाउन है। मैक्स ड्रॉडाउन आया माइनस थर्टी वन परसेंट यहाँ पर, और यहाँ कितना था माइनस थर्टी एट परसेंट। यानी हमने ड्रॉडाउन कम कर दिया और उससे हमारा नुकसान ज्यादा नहीं हुआ। हमारा जो रिटर्न है 24.6% की जगह 22.4% हो गया, मतलब रिटर्न थोड़ा सा कम हो गया हमारा, लेकिन हमारा ड्रॉडाउन काफी कम हो गया। इसका फायदा ये है कि अगर आप लॉन्ग रन तक, अगर लॉन्ग टाइम तक किसी ETF को होल्ड करके रखते हो तो आपको रिस्क कम देखना पड़ेगा, बिकॉज उसका ड्रॉडाउन अंडर कंट्रोल हो गया। इसलिए इस ETF का फायदा है, क्वालिटी कंबाइन करने के कारण हमारा ड्रॉडाउन अंडर कंट्रोल हो गया और रिटर्न्स हमारे फिर भी काफी अच्छे बने हुए हैं इसमें। सो, अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि इस इंडेक्स ने कैसे परफॉर्म किया अलग-अलग तरह के मार्केट फेसेस में। एक तो मार्केट जब फ्लैट थी या गिरी हुई थी, या फिर जब मार्केट अप एंड रनिंग थी, दोनों केसेस में इस इंडेक्स ने कैसे परफॉर्म किया। जो ये आप ब्लू में सारे देख रहे हो ये अलग-अलग इंडेक्स है, और जो ग्रीन में देख रहे हो ये हमारा ये वाला इंडेक्स, ये वाला ETF है हम जिसकी बात कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पर ये जो टाइम था 2008 का, मार्केट क्रैश हुई थी, उस समय सारे इंडेक्स ने बहुत बैड परफॉर्म किया। यहाँ पर अगर nifty 500 देखें तो 63% डाउन था, ठीक है, और बाकी के भी देखें तो 65-70% तक डाउन थे, लेकिन यहाँ पर इसका रिस्क कम था, ये माइनस फिफ्टी नाइन परसेंट पे था। ये उस हिसाब से अगर कंपेयर करें तो इसका रिस्क कम था, ये उतना नीचे नहीं गिरा। फिर उसके बाद 18 जनवरी 18 और फरवरी 19 तक के बीच में जो मार्केट प्योर परफॉर्म कर रही थी उस टाइम पे भी बाकी के इंडेक्स जो थे उनमें सबसे कम डाउन यही वाला इंडेक्स था, ठीक है। Again coming back to corona के टाइम पे, कोरोना के टाइम पे सारे इंडेक्स जो डाउन थे वो 26%, 22% तक डाउन थे, पर ये वाला इंडेक्स 18% डाउन था। यानी कि जितने भी बड़े-बड़े क्रैश आते हैं उस टाइम पे ये इंडेक्स की परफॉर्मेंस उतनी ज्यादा खराब नहीं होती अगर हम कंपेयर करें दूसरे इंडेक्सेस के साथ, ठीक है। अब ये नीचे जो है अप एंड रनिंग, मतलब कि जब मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही थी तब, जब मार्केट अच्छा परफॉर्म करती है तो ये ज्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। अब देखो बाकी सारे इंडेक्स जो यहाँ पर है 70-70% तक ही गए हैं ऊपर, मोमेंटम 50 वाला ज्यादा ऊपर गया, पर ये जो है हमारा इंडेक्स 100% तक रिटर्न दिए हैं इसने ऐसे टाइम पे जब मार्केट अच्छा परफॉर्म कर रही थी, 2005-2006 की बात है। उसके बाद 2013-14 के टाइम पर भी सारे इंडेक्स से बेटर परफॉर्म किया इस इंडेक्स ने, 60% तक रिटर्न दिए वन ईयर में।
And then coming back to this, अगस्त 2019 और दिसंबर 2020 के बीच तक ये जो रैली आई, कोरोना के बाद रैली जो शुरू होगी, उस रैली में भी ये वाला इंडेक्स टॉप परफॉर्मर रहा है, ऑलमोस्ट 31% रिटर्न दिए। यानी कि अगेन जैसे मैं जो पहले बात कर रहा था कि ये जो नया इंडेक्स है इसका बेनिफिट हमें क्या होने वाला है कि परफॉर्मेंस तो हमें बहुत बढ़िया मिलने वाली है, दूसरे काफी इंडेक्सेस से ETF से बेटर परफॉर्म करने वाला है और साथ में रिस्क जो है उनसे कम होने वाला है। हमने यहाँ पर इस स्लाइड में देखा कि कैसे पिछले काफी सारे सालों में हमें ये देखने को मिला कि रिस्क इसका कम है और परफॉर्मेंस हाई है। और ये देखो मैंने मोटा-मोटा यहाँ ये कवर कर लिया कि कौन-कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो आज की डेट में इस इंडेक्स में, इस ETF में हैं। ये आप अगर आप इसको स्टडी करना चाहते हो तो आप इसको पॉज करके देख सकते हो ये कौन-कौन से स्टॉक्स हैं। बहुत वेल नोन स्टॉक्स भी इसमें हैं, जैसे ये आर ई सी लिमिटेड हो गया, बजाज ऑटो हो गया, पावर फाइनेंस हो गया, बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं और अलग-अलग सेक्टर के हैं। यहाँ सेक्टर के नाम मेंशन है, किस सेक्टर में कौन सा स्टॉक बिलोंग करता है। ये आप देखिए ए बी बी है, डिक्सन टेक्नोलॉजीज है, तो अच्छे अच्छे स्टॉक्स हैं जो टॉप परफॉर्मर्स हैं, टॉप परफॉर्मर स्टॉक्स हैं और साथ में क्वालिटी को भी इसमें टेकन केयर किया हुआ है। गोदावरी पावर आप देख सकते हो, कैस्ट्रॉल इंडिया देख सकते हो, भारत डायनेमिक्स, तो बहुत सारे सारे अच्छे अच्छे स्टॉक्स ऐसे आपको यहाँ पर नाम देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, तो अब हम देखते हैं कि इसमें अगर एस आई पी की होती तो हमें कैसे रिटर्न्स आए होते। पिछले 10 साल का ये रिकॉर्ड है, अगर पिछले 10 साल में अगर आपने इसकी एस आई पी की थी तो कितना आपको फायदा होता। यहाँ पे हम देख रहे हैं हमने फर्स्ट सितंबर 2014 में इसकी एस आई पी शुरू की, 10,000 हमारी अमाउंट थी एस आई पी की और अब तक हमारे 12 लाख इन्वेस्ट हो गए हैं जो कि 46 लाख में कन्वर्ट हो गए हैं। और इससे हमें जो एक्स आई आर आर मिली है वो है 25%, मतलब एस आई पी में 25% का हमें X I R R rate of return हमें जो एस आई पी का मिला वो 25% मिला एवरी ईयर, और उस रिटर्न से हमारा ये पैसा इतना ग्रो हो गया। अगर आप ये प्लेन nifty 500 में लगाते तो ये 31 लाख तक पहुंचता। ठीक है, और इसको मैंने एस आई पी को फॉरवर्ड के हिसाब से अगर मैं इसको कैलकुलेट करके देखूं, सेम एक्स आई आर आर लगा के देखूं कि फ्यूचर में हमारे रिटर्न्स कैसे आ सकते हैं, तो 10,000 की अगर आप एस आई पी करते हो, यही जो रिटर्न आ रहा है ये डाल देते हैं, 12 साल के लिए डाल देते हैं, तो हमारा 1 करोड़ 1 सी आर तक पहुंच सकता है ये। यानी कि ये जो ETF है, अगेन देखो small cap, mid cap, large cap सारे मिला के टॉप के जो परफॉर्मर स्टॉक्स हैं वो चूज किए गए हैं मोमेंटम और क्वालिटी के बेस पे। ठीक है, आप कोई प्लेन जो आप इन्वेस्टिंग करते हो सिंपल, आप स्मॉल कैप में देखते हो कि स्मॉल कैप बहुत ज़्यादा रिटर्न्स देता है लेकिन रिस्क बहुत ज़्यादा देता है, तो आप जब उस स्मॉल कैप के किसी इंडेक्स में पैसा डालते हो तो आपका पैसा बहुत ऐसे भी स्टॉक्स में चला जाता है जो स्टॉक्स बहुत अंडर परफॉर्म करने वाले हैं, जिनके कारण ओवरऑल ड्रॉडाउन बहुत बढ़ जाएगा। तो इस तरह के अगर हम smart beta ETF में पैसा लगाते हैं तो हमें बेनिफिट ये रहता है कि हमारा रिस्क कंट्रोल में हो जाता है, बिकॉज इसके पीछे बहुत सारी एनालिसिस और बहुत सारी कैलकुलेशन यूज हो रही होती है, जिसमें ऐसे ही स्टॉक्स में पैसा लगाया जाता है जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हैं और लेकिन वो परफॉर्मेंस भी अच्छी दे रहे हैं। और साथ में क्योंकि इसमें निफ्टी के टॉप के 500 में से स्टॉक सेलेक्ट किए जा रहे हैं, तो ऐसे भी स्टॉक सेलेक्ट किए जा रहे हैं जो मिड कैप को बिलोंग करते हैं या स्मॉल कैप को बिलोंग करते हैं, जिसका बेनिफिट ये है कि जो हाई परफॉर्मेंस वाले स्टॉक्स हैं वो भी आप साथ में उनमें भी आपका पैसा लग रहा है, तभी आप लॉन्ग रन में ऐसे में रिटर्न्स ले पाते हो। पर साथ में ये मैं आपको जरूर बताना चाहूँगा, जब भी आप इन्वेस्ट करते हो पूरा स्टडी करके इन्वेस्ट करो। जिस भी ETF में या स्टॉक में इन्वेस्ट करते हो बहुत उसको स्टडी करो, एनालाइज करो, इसके भी बारे में और इन्फॉर्मेशन आप सर्च करो नेट पर। तो सारी इन्फॉर्मेशन देखने के बाद आप अपनी पोजीशन साइज डिसाइड करो जो आपके लिए कंफर्टेबल है, आप उतनी ही अमाउंट इन्वेस्ट करो। और मोस्टली बेटर यही रहता है कि जो आप इन्वेस्टमेंट करो वो एसआईपी के फॉर्म में करो। लमसम में इन्वेस्टमेंट करने के अपने रिस्क रहते हैं, तो इस तरह की इन्वेस्टमेंट करके आप लॉन्ग रन में एक अच्छा कॉर्पस बनाने की कोशिश कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। और मिलते हैं हम इस तरह के एक और वीडियो में। जय हिंद।